दोस्तों, आप लोग अड़सठवीं BPSC की परीक्षा फॉर्म अगर भरे हैं या फिर भरने के लिए सोच रहे हैं तो आपके लिए Bihar Public Service Commission के अंदर से निकल के एक नई नोटिस जारी हुई है। ये नोटिस 3 जनवरी 2022 का है, इसलिए इस नोटिस के बारे में आप लोगों को हम समझाते हैं कि इस नोटिस के माध्यम से BPSC के द्वारा क्या कहना है। और अगर आप इस परीक्षा को फॉर्म को भरे हैं, इस परीक्षा के एग्जाम पैटर्न में भी चेंज हुआ है, उसको भी इस वीडियो के अंदर हम बताएंगे, जिसमें से कि आपको 200 अंकों की PT परीक्षा होगी, इसमें Negative Marking का प्रावधान होगा और साथ साथ में सेंटर पे छपेंगे प्रश्न पत्र। इन सभी चीजों को हम लोग पूरे गहराई के साथ अभी इस वीडियो के अंदर जानते हैं। आप लोग इस क्लास के अंदर शुरू से अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा। आप भविष्य में भी कभी कंबाइंड यानी कि BPSC का एग्जाम देने वाले हैं तो भी आपके लिए अति महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला है। तो इसको हम लोग शुरू करते हैं दोस्तों। देखिए, अड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक और मुख्य प्रतियोगी परीक्षा, इसके लिए आवश्यक सूचना, ये पहले का सूचना, अभी आपको हम लेटेस्ट जो सूचना आया है इस स्लाइड के बाद बताएंगे। तो सबसे पहले जान लेते हैं, अड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगी परीक्षा के लिए प्रकाशित विज्ञापन कंडिका को 1 और 2 में अंकित है। प्रारंभिक परीक्षा में गलत उत्तर के लिए नकारात्मक अंक यानी Negative Marking लागू किया जाएगा। अब आप लोग अगर एग्जाम PT एग्जाम में बैठते हैं और गलत करके आते हैं तो आपके लिए Negative Marking का प्रावधान लागू किया जाएगा। तदनुसार आयोग द्वारा सर्वाधिक अभ्यर्थियों से प्राप्त गंतव्य negative marking should be uniformly on the 150 question. In this case there will be 1 marks for correct answer and 1/4 wrong answer. यानी कि आप 150 प्रश्नों में क्वेश्चन, टोटल क्वेश्चन जो रहेगा वो 150 क्वेश्चन रहेगा और प्रत्येक क्वेश्चन के लिए एक अंक निर्धारित किया गया है। और इस क्वेश्चन के लिए अगर आप एक क्वेश्चन गलत कर जाते हैं तो आपको 0.25 ये Negative Marking यानी 1/4 का Negative Marking का प्रावधान है। आगे है कि आलोक में उक्त प्रावधान लागू करने का निर्णय लिया गया, ये लागू कर दिया गया है। 68वीं परीक्षा में ये Negative Marking का प्रावधान लागू रहेगा, जिसकी प्रक्रिया निम्न प्रकार होगी। पहला क्या, प्रत्येक प्रश्न जिसके लिए अभ्यर्थी द्वारा गलत उत्तर अंकित किया जाएगा, एक चौथाई यानी 0.25 अंक दंड स्वरूप घटाया जाएगा। अगर आप एक क्वेश्चन गलत कर देते हैं तो आपको एक चौथाई यानी 0.25 अंक दंड के रूप में घटाया जाएगा।
यदि परीक्षार्थी यदि अभ्यर्थी द्वारा एक प्रश्न के लिए एक से अधिक उत्तर दिए जाते हैं तो उस भी उसे भी गलत उत्तर मानते हुए 0.25 या वन फोर्थ अंक दंड स्वरूप घटाया जाएगा। आपने अगर एक से अधिक अंकों का उत्तर करते हैं यानी दो गोला भर देते हैं तो भी आपका उसे गलत मानकर आपको दंड स्वरूप 0.25 अंक घटाया जाएगा। अभ्यर्थी द्वारा किसी प्रश्न के लिए कोई उत्तर अंकित नहीं करते हुए खाली छोड़ने की स्थिति में अंक घटाने का दंड दे नहीं होगा। यानी आप उस प्रश्न का आंसर नहीं देते और उस बॉक्स को खाली छोड़ देते हैं तो आपको किसी भी प्रकार का Negative Marking का प्रावधान नहीं होगा। आगे देख लेते हैं हम लोग मुख्य, यानी कि ये मेंस एग्जाम की बात किया जा रहा है। मुख्य परीक्षा में वैकल्पिक विषय में स्केलिंग नॉर्मलाइजेशन की समस्या के समाधान हेतु अभ्यर्थी द्वारा दिए गए गंतव्य के आलोक में आयोग द्वारा संयुक्त मुख्य लिखित प्रतियोगी परीक्षा की संरचना में संशोधन किया गया है। यानी मुख्य लिखित परीक्षा जो होगा उसमें भी संशोधन किया गया है। इसमें संशोधित परीक्षा का संरचना निम्न प्रकार से है। पहला विषय कोड एक में है सामान्य हिंदी, जिसके लिए 100 अंक निर्धारित होगा और परीक्षा की अवधि तीन घंटे की होगी। उसी तरह सामान्य अध्ययन पत्र एक में 300 पूर्णांक टोटल 300 का होगा, जिसके लिए परीक्षा की अवधि तीन घंटे की होगी। उसी तरह सामान्य अध्ययन पत्र दो में 300 अंकों का ये होगा और इसके लिए भी तीन घंटे का समय निर्धारित है। निबंध की बात करें तो निबंध 300 अंकों का होगा, जिसमें तीन घंटे का ये परीक्षा अवधि रहेगा। और चार से सैंतीस तक वैकल्पिक विषय जो एमसीक्यू आधारित 100 अंक का होगा। सामान्य हिंदी में 30 प्रतिशत प्राप्तांक प्राप्त करना अनिवार्य होगा, किंतु मेधा निर्धारण के प्रयोजनार्थ इसकी गणना नहीं की जाएगी। हिंदी विषय में जो है 30 प्रतिशत आपको अंक लाना अनिवार्य होगा, लेकिन ये मेधा सूची में इसकी गणना नहीं की जाएगी, लेकिन 30 प्रतिशत लाना अनिवार्य होगा। इसी प्रकार वैकल्पिक विषय में राज्य सरकार द्वारा निर्धारित न्यूनतम प्राप्तांक प्राप्त करना अनिवार्य होगा। उसी तरह अगर आप कोई जो वैकल्पिक विषय लिए हैं और उसके द्वारा पास करने के लिए जो न्यूनतम मार्क्स दिया गया उतना लाना अनिवार्य होगा, परंतु मेधा निर्धारण के प्रयोजनार्थ इसका गणना नहीं किया जाएगा, लेकिन पास करना आपको अनिवार्य होगा, लेकिन उसको मेधा सूची के अंदर नहीं जोड़ा जाएगा। आगे देख लेते हैं, आगे है ध्यातव्य रहे कि प्रत्येक विद्यार्थी अभ्यर्थी को वैकल्पिक विषयों की सूची में मात्र एक वैकल्पिक विषय का चयन करना होगा। संप्रति उक्त वैकल्पिक विषय में क्रमिक एवं प्रशासनिक सुधार विभाग बिहार के संकल्प संख्या तेईस चौहत्तर दिनांक सोलह सात दो हजार सात एवं सामान्य प्रशासन विभाग बिहार संकल्प ज्ञापन नौ सौ दिनांक 22/1/2021 के द्वारा सामान्य वर्ग के लिए 40%, पिछड़ा वर्ग के लिए 36.5%, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए 34%, अनुसूचित जाति, जनजाति, महिलाओं तथा दिव्यांग उम्मीदवारों के लिए 32% निर्धारित न्यूनतम अर्हताएं प्राप्त करना अनिवार्य होगा, किंतु मेधा निर्धारण के प्रयोजनार्थ इसकी गणना नहीं की जाएगी। अब देखिए इसमें जो केवल पास करने के लिए अलग-अलग कैटेगरी का अलग-अलग परसेंट लाना अनिवार्य होगा, जिसमें से सामान्य वर्ग के लिए 40% नंबर लाना अनिवार्य होगा, पिछड़ा वर्ग के लिए 35 यानी 36.5% लाना अनिवार्य होगा, उसी तरह अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए 34% मार्क्स लाना अनिवार्य होगा, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, महिलाओं तथा दिव्यांग उम्मीदवारों के लिए 32% अंक लाना होगा। ये अनिवार्य है, इतना नम, इतना मार्क्स, इतना परसेंट आपको लाना ही होगा, लेकिन ये मेधा सूची के लिए प्रयोजनार्थ इसकी गणना नहीं की जाएगी। आगे बात कर लेते हैं, इस प्रकार सामान्य अध्ययन एक, सामान्य अध्ययन दो तथा निबंध में प्राप्त अंकों के आधार पर मुख्य परीक्षा में मेधा सूची तैयार की जाएगी। मेधा सूची की जो तैयार की जाएगी वो सामान्य अध्ययन एक पेपर वन तथा सामान्य अध्ययन दो, सामान्य अध्ययन दो और निबंध में जो प्राप्त अंक होगा उसी प्राप्तांक के आधार पर आपकी मेधा सूची तैयार की जाएगी। अब हम लोग बात कर लेते हैं जो अभी हाल ही में यानी कि कल शाम में 2 जनवरी 2023 के शाम में जो एक नई नोटिस बीपीएससी के द्वारा निकाली गई है उसी के बारे में अब बात कर लेते हैं। देखिए, बिहार लोक सेवा आयोग पंद्रहवीं नेहरू पथ बेली रोड पटना, आवश्यक सूचना, अड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगी परीक्षा, अड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा में वैसे अभ्यर्थी जिनके द्वारा शुल्क जमा करते हुए निबंधन की प्रक्रिया पूर्ण कर ली गई है परंतु ऑनलाइन आवेदन सबमिट नहीं कर पाए हैं, उन अभ्यर्थियों के लिए विलंब शुल्क के साथ ऑनलाइन आवेदन करने की पूर्ण निर्धारित तिथि को निम्न प्रकार से विस्तारित किया जाता है। इसका मतलब जिसने कि अभी तक अभी तक भी फॉर्म नहीं भरे हैं या फिर आपका फॉर्म अधूरा है तो भी आप इसको पूरा कर सकते हैं। उसके लिए एक बार फिर से इस फॉर्म को भरने का विस्तारित तिथि किया गया है। देखिए दिया है ऑनलाइन आवेदन संबंधी प्रक्रिया, ऑनलाइन आवेदन भरने की अंतिम तिथि जो है पूर्व निर्धारित तिथि था तीस बारह दो हजार बाईस बाईस और इसको अब बढ़ा के कर दिया गया दस जनवरी 2023। अब जो आप लोग फॉर्म भरेंगे आवेदन शुल्क के साथ यानी विलंब शुल्क के साथ आवेदन भरेंगे, इसमें विलंब शुल्क अलग से आप लोगों को दिया जाएगा, लेकिन फिर भी आप भर सकते हैं इस फॉर्म को। आगे है उक्त परीक्षा हेतु निर्धारित शुल्क के समतुल्य राशि विलंब शुल्क बैंक ड्राफ्ट या बैंक ड्राफ्ट के रूप में secretary Bihar public service commission Patna के नाम से बनवाकर आयोग कार्यालय में दिनांक 10/1/2023 तक जमा करते हुए ऑनलाइन आवेदन भर सकते हैं। विलंब शुल्क का भुगतान बैंक ड्राफ्ट के माध्यम से नहीं किया जाने की स्थिति में उसकी अभ्यर्थिता रद्द कर दी जाएगी। यानी कि जो भी अभ्यर्थी विलंब शुल्क के साथ भरना चाहते हैं उनके लिए लास्ट ऑप्शन ये है, secretary Bihar public service commission Patna के नाम से बैंक ड्राफ्ट बनवाकर उसके ऑफिस में जाकर जमा करवाना पड़ेगा, तभी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। अगर इस माध्यम से आप नहीं फॉर्म भरते तो आपकी आपकी अभ्यर्थिता रद्द कर दी जाएगी। आगे है, उक्त प्रारंभिक प्रतियोगी परीक्षा हेतु ऑनलाइन आवेदन भर चुके हैं उन्हें दोबारा ऑनलाइन आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है। जिसने कि अपना पूरा कंप्लीट फॉर्म को सबमिट कर दिया उनको दोबारा से फॉर्म भरने की आवश्यकता नहीं है। आगे है, पूर्व में दिनांक 18/11/2022 को प्रकाशित विज्ञापन को इस हद तक संशोधित समझा जाए एवं अन्य शर्तें यथावत रहेंगे। परीक्षा नियंत्रक बिहार लोक सेवा आयोग पटना 2 जनवरी 2023। तो इस तरह से दोस्तों हम आप लोगों को जो बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा नई नोटिस आई और इसके साथ साथ में परीक्षा में जो नए परिवर्तन हुआ है, नए चेंज हुआ है पैटर्न में, उन सभी चीजों को अपने इस वीडियो के अंदर बताने का प्रयास किए। हमें उम्मीद है कि ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। इसी तरह से हम आप लोगों के लिए नया नया वीडियो लेकर आते हैं नई जानकारी के साथ। जाते जाते आप लोग एक कमेंट बॉक्स में एक अच्छा सा कमेंट छोड़ते जाइए। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही, अगले जानकारी के साथ फिर से अगले दिन मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।